नमस्कार, आप सबका स्वागत है आज के world of yogies के न्यूज रूम में। मेरा नाम सौरभ है और यहाँ पर मोहन जी हमारे साथ है, जो कि मेडिकल डायरेक्टर हैं। कोरोना के लंबे संक्रमण काल से बेहाल दुनिया एक एक नए संक्रमण का गंभीर खतरा भी झेल रही है और इस खतरे का नाम है monkeypox. दुनिया के कई देशों की तरह भारत में भी धीरे धीरे monkeypox के केस बढ़ रहे हैं। रविवार को भी देश की राजधानी दिल्ली में monkeypox का नया केस मिला और इस केस के साथ देश में monkeypox के अब तक चार मामले सामने आ चुके हैं। कहने को ये संख्या अभी सिर्फ चार तक सीमित है, लेकिन ये आंकड़ा भी बेहद चिंताजनक है क्योंकि विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने 23 जुलाई को ही monkeypox को ग्लोबल पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी घोषित किया है। आप इसे कोरोना की तरह की बीमारी कह सकते हैं जो संक्रमण से होती है। इसका मतलब यह है कि monkeypox की बीमारी को हल्के में नहीं लेना चाहिए और इसे रोकने के लिए उचित रोकथाम और सावधानी भी बेहद जरूरी है। monkeypox virus की गंभीरता को आप इस बात से भी समझ सकते हैं कि दुनिया में WHO ने अब से पहले सिर्फ छह बार ही ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी घोषित की है। यानी आपको monkeypox से सावधान रहने की जरूरत है। सर, इसके क्या लक्षण है और ये कैसे फैलता है, इसके बारे में जरा हमारे दोस्तों को बताएं और इसमें क्या सावधानी रखनी चाहिए इसके बारे में भी बताएं। सबसे पहले आप सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, monkeypox के लिए संक्रमण से लक्षणों का उभरने का समय आमतौर पर 6 से 13 दिनों का होता है, लेकिन यह 5 से 21 दिनों तक हो सकता है। बुखार, अस्वस्थता, सुस्ती, जोड़ों में दर्द, दाने और छाले जैसे दाने पर खुजली होती है जो 1 से 3 मिलीमीटर व्यास से बड़ा होता है और दर्दनाक होता है। बुखार आमतौर पर 1 से 3 सप्ताह तक रहता है और छाले या दाने भी 2 से 4 सप्ताह तक रहते हैं। जैसे लक्षण सामने आ सकते हैं। कई सालों से monkeypox ज्यादातर अफ्रीका में देखा गया था, हालांकि यह कभी-कभी अन्य देशों में भी पाया जाता है। वर्ष 2022 दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र सहित यूरोप, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया सहित अफ्रीका के बाहर के क्षेत्रों में monkeypox का प्रकोप लेकर आया। वर्तमान में monkeypox रोग का प्रकोप, जिसे WHO ने असामान्य करार दिया है, ने चौहत्तर देशों में लगभग सत्रह हजार लोगों को प्रभावित किया है।
इसके रोकथाम के लिए हमको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। संक्रमित व्यक्ति के साथ त्वचा से त्वचा के निकट संपर्क से बचें, संक्रमित व्यक्ति के दाने या पपड़ी को न छुएं, संक्रमित व्यक्ति की देखभाल करते समय दस्ताने और मास्क पहनें, बर्तन, कपड़े, बिस्तर आदि साझा न करें, गंदे कपड़ों को वॉशिंग मशीन में डिटर्जेंट से धोया जा सकता है, साबुन और पानी से हाथ धोएं या सैनिटाइजर का उपयोग करें। डॉक्टर अभी भी आपको ये सलाह दे रहे हैं कि सावधानी बरतें और जहां तक हो सके मास्क लगाएं। ऐसी और जानकारी के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।